Good morning friends, welcome to the next level A to Z. दोस्तों, आज यहाँ पे हम लोग चर्चा करने वाले हैं हमारे जितने भी राज्य हैं उनके मुख्यमंत्री और राज्यपाल के बारे में, क्योंकि ये जो होता है आपके हर एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, इनमें से एक क्वेश्चन ज़रूर होता है। अगर कुछ अपडेशन हो तो उनसे ज़रूर से ज़रूर होता है। तो आज हम लोग डिस्कस डिस्कस करेंगे latest list of CM and governors, हमारे राज्यों के जो नए मुख्यमंत्री और राज्यपाल हैं। तो अगर आपका कोई भी हाल फिलहाल में एग्ज़ाम है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है और एक क्वेश्चन इसमें से काफ़ी इम्पॉर्टेंट होगा आपके लिए। सो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे आंध्र प्रदेश के। आंध्र प्रदेश के जो अभी नए मुख्यमंत्री बने हैं वो है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और वर्तमान राज्यपाल बने विश्वभूषण हरिचंदन। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आंध्र प्रदेश जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो है इसी बार नए प्रधान सॉरी नए मुख्यमंत्री बने हैं वहाँ के, जो कि लोकसभा के साथ ही वहाँ पे विधानसभा की इलेक्शन हुई थी। और जो नए राज्यपाल हैं वो भी है विश्वभूषण हरिचंदन, जो कि ये भी नए बने, इसलिए आंध्र प्रदेश जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसे आप ज़रूर ध्यान में रखें, ठीक है। Let's move on. आगे है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की जो cm है वो है पेमा खांडू और गवर्नर है ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। इसके नेक्स्ट है असम। असम के जो मुख्यमंत्री हैं वो है सर्बानंद सोनोवाल और इनके जो गवर्नर है वो है जगदीश मुखी। अगला है बिहार। बिहार के cm है नीतीश कुमार और गवर्नर है लालजी टंडन। अगला है दोस्तों छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के cm है भूपेश बघेल और यहाँ के गवर्नर अनुसुईया उइके। तो देखिए जितने भी हमने कलर कर रखे हैं अनुसुईया उइके हैं या फिर यहाँ पे आपको आंध्र प्रदेश में दिख रहे थे विश्वभूषण हरिचंदन, तो ये सारे जो है न्यू अपॉइंटमेंट है और ये आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो इन सब पे आप लोगों को ज़्यादा फोकस करना है। तो यहाँ पे हम पढ़ रहे थे, तो हम पढ़ रहे थे दोस्तों छत्तीसगढ़ के बारे में। छत्तीसगढ़ के गवर्नर कौन है? अनुसुईया उइके। आगे बढ़ते हैं दिल्ली। दिल्ली के जो cm है वो है अरविंद केजरीवाल, हम सभी जानते हैं। और राज्यपाल जो है वहाँ के राज्यपाल नहीं, एक्चुअली लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, तो वो इसलिए उपराज्यपाल लिखा गया है, अनिल बैजल हैं। आगे बढ़ते हैं गोवा। गोवा के जो नए प्रधानमंत्री सॉरी नए cm जो बने हैं वो है प्रमोद सावंत और जो गवर्नर है वो है मृदुला सिन्हा। पहले गोवा के जो cm थे वो थे डॉक्टर मनोहर पर्रिकर, लेकिन उनकी निधन हो गई, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बहुत अच्छे नेता थे। अब उनकी जगह पे बने हैं प्रमोद सावंत। आगे बढ़ते हैं, आगे है गुजरात। गुजरात के जो cm है वो है विजय रूपानी और यहाँ के जो नए गवर्नर बने हैं वो है आचार्य देवव्रत।
आगे है दोस्तों हरियाणा। हरियाणा के जो cm बने हैं वह मनोहर लाल खट्टर और यहाँ के गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। आगे हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के जो cm है वो है जयराम ठाकुर और यहाँ पे जो नए अभी गवर्नर बने हैं वो है कलराज मिश्र। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं कि कलराज मिश्र को हमने कलर किया हुआ है, यानी कि ये अपडेटेड है, न्यू अभी हाल फिलहाल में ही चेंज हुआ है, इसलिए आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में दोस्तों कोई cm नहीं है क्योंकि यहाँ पे राष्ट्रपति शासन लगी हुई है और यहाँ के जो गवर्नर है वो है सत्यपाल मलिक। अब बढ़ते दोस्तों झारखंड। झारखंड के जो cm है वो है रघुवर दास और cm सॉरी गवर्नर जो है वो है द्रौपदी मुर्मू। कर्नाटक। कर्नाटक में दोस्तों cm है Kumar S D sorry H D Kumaraswamy और यहाँ के गवर्नर है वाजूभाई वाला। केरल के cm है पिनाराई विजयन और यहाँ के गवर्नर है पी सदाशिवम। मध्य प्रदेश के जो cm है कमलनाथ है और यहाँ की जो गवर्नर है वो है आनंदीबेन पटेल। महाराष्ट्र के जो cm है दोस्तों वो है देवेंद्र फर्नांडिस और यहाँ के गवर्नर है सी विद्यासागर राव। मणिपुर के जो है cm वो है एन बीरेन सिंह और यहाँ पे जो गवर्नर है वो अभी नए बने हैं या फिर उन्हें एक्स्ट्रा चार्ज मिला है, अतिरिक्त भार मिला है, जब तक कोई नया नहीं आ जाता तब तक के लिए। यह है पद्मनाभा आचार्य। मेघालय के जो हैं वो है cm को cm है वो है कॉनराड संगमा और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है तथागत रॉय। और मिज़ोरम। मिज़ोरम में जोरामथंगा जो है यहाँ के cm है और प्रोफेसर जगदीश मुखी, इन्हें अतिरिक्त भार मिला हुआ है मिज़ोरम का गवर्नर के रूप में। नागालैंड के जो cm है वो है नेफ्यू रियो और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है पद्मनाभ आचार्य। आगे दोस्तों उड़ीसा। उड़ीसा के जो cm है वो है नवीन पटनायक। ये भी जो है आ, फिर से इलेक्ट हो गए हैं। पहले भी उड़ीसा के cm यही थे और इस बार लोकसभा में दो इलेक्शन जो है, एक उड़ीसा उड़ीसा की इलेक्शन भी जो है विधानसभा की लोकसभा के साथ हुई थी और नवीन पटनायक जो फिर से मुख्यमंत्री के रूप में चुने गए हैं और यहाँ के जो गवर्नर है वो है गणेशी लाल। पुडुचेरी। पुडुचेरी के जो cm है दोस्तों वो है वी नारायण स्वामी और यहाँ के गवर्नर है किरण बेदी। पंजाब। पंजाब में जो अभी cm है दोस्तों वो है अमरिंदर सिंह और यहाँ के जो गवर्नर है वो है वीपी सिंह बदनौर। राजस्थान के जो cm है वो है दोस्तों अशोक गहलोत और यहाँ के जो गवर्नर है वो है कल्याण सिंह। सिक्किम में दोस्तों यहाँ पे अभी एक नए cm बने हैं, जो पवन चामलिंग थे वो सबसे ज़्यादा सर्व करने वाले मुख्यमंत्री थे और अभी उनको हटके उनको हटा के जो नए मुख्यमंत्री बने हैं वो है पी एस गोयल और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो हैं गंगा प्रसाद। तमिलनाडु। तमिलनाडु के जो cm है दोस्तों वो है ई के पलानीस्वामी, इडापड्डी के पलानीस्वामी और यहाँ के गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित। नेक्स्ट है दोस्तों तेलंगाना। तेलंगाना के जो cm है वो है के चंद्रशेखर राव और यहाँ पे जो अभी अतिरिक्त भार मिली हुई है गवर्नर की वो मिली हुई है ई एस एल नरसिम्हन को। त्रिपुरा के जो cm है दोस्तों वो है विप्लव देव और यहाँ के जो गवर्नर अभी हैं वो है कप्तान सिंह सोलंकी।
उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश की जो अभी cm है वो है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के जो गवर्नर हैं वो है राम नाईक। उत्तराखंड के जो अभी cm है दोस्तों वो है त्रिवेंद्र सिंह रावत और यहाँ की जो गवर्नर है वो है रानी मौर्य। पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल की जो cm है दोस्तों वो है ममता बनर्जी और यहाँ के जो गवर्नर है वो है केसरीनाथ त्रिपाठी। सो दोस्तों आज हमने डिस्कस किया हमारे अलग अलग राज्यों के cm एंड गवर्नर की, जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह के वीडियो मैं आपके लिए लाते रहूँगी, आपके लिए हेल्पफुल है। और अगर आपको पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें दोस्तों के बीच में और <clears throat> हमारे चैनल पे बने रहें। Thank you.